जय हिंद। मैं major Sunil Dagar lead academy की तरफ से कुछ फैक्ट्स आपके सामने लेकर आया हूं। इंडियन नेवी ने जो नोटिफिकेशन रिलीज किया है अग्निवीर के लिए, उसके तहत तो Agniveer Indian Navy ने रिलीज किया है एसएसआर स्कीम, और इसमें जो कुछ इंपॉर्टेंट डेट्स हैं वो इस प्रकार हैं। ऑनलाइन एप्लीकेशन आप भर सकते हैं 15 जुलाई से और 22 जुलाई तक। अगर आप देखें सिर्फ एक हफ्ता आपके पास है, सिर्फ एक हफ्ता, एक हफ्ते के अंदर आपने ऑनलाइन अप्लाई करना है। अगर एक हफ्ते में आपने एक्शन नहीं लिया तो आप चूक जाएंगे। तो 15 जुलाई से 22 जुलाई तक आपको ऑनलाइन एप्लीकेशन भरना ही भरना है। उसके बाद एग्जाम डेट फिजिकल का और रिटन का रहेगा आपका अक्टूबर में। अक्टूबर में आपका रिटन और फिजिकल दोनों होगा। तो फिर मेडिकल कब होगा? मेडिकल आपका होगा नवंबर में जाकर, और नवंबर में ही आपकी ज्वाइनिंग डेट भी आ जाएगी। तो ये हैं कुछ इंपॉर्टेंट डेट्स, इनको प्लीज नोट कर लीजिए। कुछ जो इंपॉर्टेंट नोटिफिकेशन है, जो इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं वो आप बाद में भी दे सकते हैं, लेकिन सबसे जरूरी वो है आपका सॉरी एप्लीकेशन डेट 15 जुलाई से 22 जुलाई, इसको प्लीज आप मिस ना करें। उसके बाद सबसे बड़ा क्वेश्चन आता है कि एज लिमिट क्या है सर? तो जैसा कि गवर्नमेंट ने पहले ही बोला था, साढ़े सत्रह से तेईस साल तक के यूथ इस स्कीम के अंतर्गत अप्लाई कर सकते हैं। तो उसी तरह आपको जो डेट दिया गया है वो है फर्स्ट नवंबर 1999 से लेकर थर्टीएथ अप्रैल 2005 तक। इनके बीच में जो बच्चे जिनका डेट ऑफ बर्थ है वो इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। ये जो डेट है फर्स्ट नवंबर और 30 अप्रैल, जो इन डेट्स में पैदा हुए हैं वो भी इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो प्लीज आप अपनी डेट ऑफ बर्थ चेक कर लीजिए। 1 नवंबर 1999 से लेकर 30 अप्रैल 2005 तक आपका डेट ऑफ बर्थ होना चाहिए। उसके बाद medical standards, medical standards male candidate के लिए है एक सौ सत्तावन सेंटीमीटर और फीमेल कैंडिडेट के लिए एक सौ बावन सेंटीमीटर। एक बार फिर देख लीजिए, एक सौ सत्तावन और एक सौ बावन सेंटीमीटर। यहां पर एक अच्छी बात जो है कि इंडियन नेवी ने जो नोटिफिकेशन रिलीज किया है उसमें बड़ा क्लियर है कि फीमेल कैंडिडेट्स भी अप्लाई कर सकते हैं। तो अनमैरिड मेल और फीमेल दोनों ही कैंडिडेट इसमें अप्लाई कर सकते हैं।
उसके बाद एजुकेशनल क्वालिफिकेशन, तो आपके पास बारहवीं कक्षा पास होने का सर्टिफिकेट होना चाहिए। 10 plus two is the minimum educational qualification for Indian Navy Agniveer SSR। और इसमें वैकेंसी कितनी है? वैकेंसी बम्पर है, 2800 वैकेंसी है, काफी ज्यादा वैकेंसी है, तो प्लीज आप इसमें फॉर्म भरना ना भूलें। उसके बाद अग्निवीर एमआर, अग्निवीर एमआर के कुछ फैक्ट्स वो इस प्रकार हैं। इंपॉर्टेंट डेट, सबसे पहले ऑनलाइन एप्लीकेशन, तो इसमें 25 तारीख से लेकर 30 जुलाई तक, 25 जुलाई से 30 जुलाई तक सिर्फ 6 दिन आपके पास है अप्लाई करने के लिए। तो अगेन एक बार फिर आपको याद दिलाता हूं कि आप इस तारीख को ना भूलें, 25 जुलाई और 30 जुलाई, इसके बीच में आपने अप्लाई करना है। आपकी एज लिमिट यहां भी वही साढ़े सत्रह से तेईस साल, और उसकी जो तिथि है वो 1 नवंबर 1999 से लेकर 30 अप्रैल 2005 तक आपकी डेट ऑफ बर्थ होनी चाहिए, including these two dates, first November और 30 अप्रैल 2005। ये दोनों डेट्स पे अगर आपका जन्म है तो भी आप अप्लाई कर सकते हैं। मेडिकल स्टैंडर्ड एक सौ सत्तावन और एक सौ बावन सेंटीमीटर हाइट, एक सौ सत्तावन मेल के लिए और एक सौ बावन फीमेल के लिए। एजुकेशनल क्वालिफिकेशन यहां पे टेन प्लस टू नहीं बल्कि सिर्फ मैट्रिकुलेशन यानी दसवीं पास आप होने चाहिए। अगर आपने दसवीं पास की है तो आप इंडियन नेवी अग्निवीर एमआर के लिए एलिजिबल हैं। और इसमें वैकेंसी एसएसआर के मुकाबले थोड़ी कम है, इसमें वैकेंसी है 200। तो जो टेंथ पास वाले कैंडिडेट हैं उनके सामने है 200 वैकेंसी, और जो एसएसआर है उनके पास 2000 से भी ज्यादा वैकेंसी है। तो इनको आप मिस ना करें, स्पेशली ऑनलाइन जो एप्लीकेशन की डेट है उसको मिस ना करें। तो ये थी कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स। इसकी डिटेल जानकारी हम आपको बाद में देंगे, लेकिन अभी हमारा जो मेन मोटो था वो आप तक ये जानकारी पहुंचाना था कि कौन-कौन इसके लिए एलिजिबल है और किस तारीख को आपने ऑनलाइन एप्लीकेशन देना है, तो वो आपको क्लियर कर दिया है। प्लीज उनको भूले ना। और इंडियन नेवी अग्निवीर के लिए आप जो जो लोग एलिजिबल हैं प्लीज आप फॉर्म को भरिए और तैयारी कीजिए। तैयारी करने में अगर आपको LEAD ACADEMY की कोई मदद चाहिए तो प्लीज़ जो नंबर नीचे दिया गया है उस पर कॉल कीजिए और हम, हमें बड़ी खुशी होगी आपको आपने के सपनों तक ले जाने में। जय हिंद।